नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप देख रहे हैं Desi upchar और दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे घरेलू रामबाण उपचार कि जिन्हें करके कोई भी महिला या पुरुष अपने वजन को कम कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, ज़्यादा वजन होना आज की डेट में हज़ारों लोगों की समस्या है। तो जो दोस्तों आज जो उपचार हम आपको बताएंगे उसे करके आप अपना वजन बहुत जल्दी कम कर सकते हैं। और दोस्तों खास करके आपका बेली fat, दोस्तों बेली fat का मतलब होता है जो पेट पे चर्बी जमती है उसको बेली fat कहते हैं। दोस्तों ये चर्बी इतनी जल्दी पेट पे जमा होती है इसकी कोई हद नहीं, और दोस्तों ये कम होने का नाम नहीं लेती है। दोस्तों आज जो उपचार हम आपको बताते हैं, अगर आप उनको करते हैं, उस डाइट प्लान को फॉलो करते हैं, तो आपकी pet ki charbi बहुत जल्दी कम होने लगेगी। दोस्तों इसके लिए मैं आपको बता दूं कि इस दुनिया में ऐसा कोई भी चमत्कारी तरीका नहीं है कि जो हमारे शरीर पे से स्पॉट रिडक्शन कर दे, यानी कि हमारे शरीर के किसी एक पर्टिकुलर हिस्से पे से fat को कम करे। अगर शरीर पे से fat कम होता है तो वो पूरे ओवरऑल शरीर पे से होता है। दोस्तों इसके लिए एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। आप नियमित रूप से एक्सरसाइज करें और सुबह-सुबह आपको एक गिलास पानी में नींबू और थोड़ा शहद डाल के पीना ही चाहिए। और दोस्तों ये पानी गर्म होना चाहिए। और दोस्तों इसके अलावा आपको डेली मूंग की दाल का सेवन करना चाहिए। रात को, शाम को आपको मूंग की दाल भिगो देनी चाहिए और सुबह उसको खा लेना चाहिए। दोस्तों ऐसा करने से आपका पेट साफ हो जाता है। दोस्तों काफ़ी सारे लोगों की जो पेट पे चर्बी जमा होने की जो समस्या होती है वो इसलिए होती है क्योंकि उनका पेट साफ नहीं हो पाता है। दोस्तों अगर आपका पेट डेली अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता है तो आपके पेट पे बहुत ज़्यादा चर्बी जमा हो जाएगी। या सच कहूँ तो काफ़ी सारे लोग मोटे नहीं होते हैं पर उनका पेट साफ़ ना होने की वजह से उनके पेट पे चर्बी जमा हो जाती है, या हमारी जो आंतें होती हैं उन पे मल जमा होता रहता है और वो इकट्ठा होते होते एक दिन चर्बी का रूप ले लेता है। तो दोस्तों अगर आपका पेट साफ़ नहीं होता है तो आप हमेशा पेट को साफ़ रखने पे, क्लीन रखने पे ध्यान दें। हमेशा गर्म पानी का सेवन करें। गर्म पानी करने से हमारा जो डाइजेशन सिस्टम होता है, हमारी जो पाचन शक्ति होती है वो अच्छी होती है। हम जो भी खाना खाते हैं उसको पचा के खाएं के लिए बहुत ज़रूरी है कि उसको हम चबाएं। जितना भी हम खाना खा रहे हैं उसको चबाएंगे अगर हम, तो वो हमारे पेट में से जल्दी पच के निकल जाएगा, यानी कि वो मल के रूप में जल्दी बाहर हो जाएगा। दोस्तों एक प्रयोग में ये भी पाया गया है कि अगर हम खाने को, जो भी टुकड़ा हम खाते हैं, अगर हम उसको बत्तीस बार चबा के खाते हैं तो हमारा fat नहीं बढ़ता है, और अगर वज़न ज़्यादा है तो वो कम हो जाता है। और दोस्तों इसके अलावा कोई भी जंक फूड, कोल्ड ड्रिंक वगैरह बिल्कुल छोड़ दें, क्योंकि कोल्ड ड्रिंक के अंदर काफ़ी ज़्यादा कैलोरीज होती हैं। जंक फूड अगर जो भी खाता है वो बहुत जल्दी मोटा हो जाता है, तो इसलिए आप जंक फूड बिल्कुल छोड़ दें और सुबह शाम मॉर्निंग वॉक के लिए जाएं।
और हो सके तो आप हर्बल टी का इस्तेमाल करें। हर्बल टी वेट loss के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और दोस्तों, इसके अलावा आपको ओवर ईटिंग नहीं करनी है। दोस्तों, ओवर ईटिंग का मतलब होता है कि जब इंसान को भूख नहीं लगी होती और वो तब भी खा रहा होता है, बस उसके सामने खाना आ जाए और वो खाने लगेगा। दोस्तों, ये बहुत ही गलत आदत होती है। जो भी व्यक्ति ऐसा करते हैं वो बहुत जल्दी मोटे हो जाते हैं या मोटापे का शिकार हो जाते हैं। तो इसीलिए आपको ओवर ईटिंग नहीं करनी है। ओके दोस्तों दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आए। दोस्तों प्लीज़ हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ कमेंट करें। और दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे हमारे अपकमिंग वीडियो, आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, मुफ्त है। Thank you very much दोस्तों।